भारत को डिस्काउंटेड प्राइस पर lithium मिलने की खबर सामने आ चुकी है। असल में भारत काफी लंबे समय से कोशिश कर रहा था कि आखिर कोई भी देश भारत को चीन के बराबर या फिर चीन से कम रेट्स पर lithium ऑफर कर दे और भारत फौरन चीन से अपनी निर्भरता खत्म कर देगा। और आज हुआ भी कुछ ऐसा ही है। हम जिस देश की बात कर रहे हैं वो एक साल में करीब चालीस हजार मेट्रिक टन lithium का प्रोडक्शन करता है और ये देश lithium ट्रायंगल कहे जाने वाली कंट्रीज में भी शामिल है, जिनके पास दुनिया का करीब 60 परसेंट lithium रिजर्व मौजूद है। मेन खबर क्या है, आइए जानते हैं। उससे पहले हमें सपोर्ट कीजिए, इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Argentina की। असल में Argentina अब भारत को lithium देने पर बहुत ज्यादा एक्टिव इसलिए हो चुका है क्योंकि भारत ने अब बोलिविया के साथ में भी बातचीत करनी शुरू कर दी है। Lithium ट्रायंगल में तीन ही कंट्रीज शामिल हैं, बोलिविया भी lithium ट्रायंगल का ही हिस्सा है। इसमें शामिल है चिली, बोलिविया और Argentina. और जैसे ही भारत का झुकाव बोलिविया की तरफ हुआ, Argentina बहुत ज्यादा एक्टिव हो गया। और आज ही खबर सामने निकल के आई है कि Argentina के राजदूत, जिनका नाम है Hugo Javier Gobbi, उन्होंने साफ शब्दों में कह दिया है कि भारत चीन की बजाय Argentina से lithium खरीदे। हम चीन के बराबर या फिर चीन से डिस्काउंटेड प्राइस पर भारत को lithium ऑफर कर सकते हैं और हम भारत को lithium ही नहीं बल्कि Copper भी ऑफर कर रहे हैं। वहीं उन्होंने कहा कि हम पूरी तरीके से स्वागत करते हैं भारतीय कंपनियों का, वो यहाँ पर आकर के माइनिंग कर सकती हैं और lithium अपनी जरूरत के हिसाब से ले जा सकती हैं। वहीं उनकी नजर चीन पर भी है क्योंकि भारत की निर्भरता चीन पर बहुत ज्यादा है, इसलिए उन्होंने कहा कि भारत चीन के बजाय हमसे lithium खरीदे। और ये भारत के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि भारत ने साल 2023 में अब तक करीब तेईस हजार करोड़ तक के lithium को इंपोर्ट कर लिया है। साल 2022 में हमारा lithium इंपोर्ट सिर्फ तेरह हजार करोड़ रुपए का, और अभी साल 2023 पूरा खत्म भी नहीं हुआ है और भारत ने करीब तेईस हजार करोड़ का lithium इंपोर्ट किया है। ये चिंताजनक बातें हैं, इसलिए हमें स्विच करना होगा किसी और देश पर ताकि हम चीन को इतना मोटा पैसा न दें। और भारत चाहे तो इस प्रोजेक्ट को कुछ ही महीनों के अंदर शुरू कर सकता है क्योंकि भारत की काबिल यानी कि विदेश India लिमिटेड, इसके अलावा नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी और मिनरल एक्सप्लोरेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड और हिंदुस्तान Copper लिमिटेड, इन सभी ने आपस में एक बड़े ज्वाइंट वेंचर को फाइनलाइज किया है। और ये सभी कंपनियां Argentina में जाकर के lithium माइनिंग और कई रेयर अर्थ एलिमेंट्स की माइनिंग शुरू कर सकती हैं। और एक और इंटरेस्टिंग चीज आपको बताई जाए तो भारत की इन्वेस्टमेंट Argentina के अंदर बहुत ज्यादा है। करीब 930 मिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट भारत ने 2013 में ही की थी और बड़ी बड़ी कंपनी जैसे कि टीसीएस, विप्रो, बजाज, ये सभी वहां पर काम करती हैं और करीब करीब 7000 वहां के लोकल लोगों को ये कंपनीज एम्प्लॉयमेंट देती हैं। ये डेटा 2013 का है, लेटेस्ट डेटा हमारे पास है नहीं, लेकिन ये डेटा पहले के कंपैरिजन में डबल हो चुका है। और बात रही ट्रेड डेफिशिट की, तो भारत Argentina से एक साल में करीब 4.19 बिलियन यूएस डॉलर के इंपोर्ट्स कराता है। वहीं जो एक्सपोर्ट्स हैं वो हमारे 1.31 बिलियन यूएस डॉलर के ही हैं। मेजोरिटी Argentina भारत के अंदर सोयाबीन ऑयल, सीड ऑयल और गोल्ड एक्सपोर्ट करता है। वहीं भारत से refined petroleum, nitrogen, hydrochloric compounds और मोटरसाइकिल और साइकिल जैसी चीजें इंपोर्ट कराता है। और अब दोनों ही देशों के बीच में ट्रेड बढ़ सकता है क्योंकि भारत ने बोलिविया के साथ में बातचीत शुरू कर दी है। बाकी आप हमें कमेंट्स में बताइए कि भारत चीन के अलावा और किस देश से lithium इंपोर्ट कराता है। भारत कैसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।